दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड विधानसभा में नियोजन नीति को लेकर हंगामा। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र चार तारीख को जिस मुद्दे पर समाप्त हुआ था, तेरह मार्च को उसी मुद्दे से सदन की कार्यवाही शुरू हुई। नियोजन नीति को लेकर गर्म सियासत का असर पूरे सदन में दिखा, जहां सदन की कार्यवाही शुरू होते ही बीजेपी विधायक बेल में पहुंचकर नियोजन नीति को लेकर हंगामा करने लगे। जोर पकड़ी सरना धर्म कोड की मांग। आदिवासी समाज सरना धर्म रक्षा अभियान द्वारा आयोजित सरना धर्म संहिता महारैली में भाग लेने के लिए बड़ी संख्या में जनजाति समुदाय के लोग झारखंड की राजधानी में एकत्र हुए। आदिवासी संगठन रैली के माध्यम से केंद्र सरकार से सरना धर्म कोड की मांग कर रहे थे। रैली में झारखंड, नेपाल, भूटान, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ और बिहार के जनजाति समुदायों के लोगों ने भाग लिया है। सीनियर राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स प्रतियोगिता में झारखंड से भाग लेंगे 10 खिलाड़ी। झारखंड के 10 सीनियर पैरा खिलाड़ी पुणे में आयोजित सीनियर राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स प्रतियोगिता में भाग लेंगे। यह प्रतियोगिता 16 से 21 मार्च को आयोजित होगी। 21वीं सीनियर राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स प्रतियोगिता है, जिसमें पैरालंपिक कमेटी ऑफ झारखंड से 10 सीनियर पैरा खिलाड़ी भाग लेंगे। झारखंड में हांगकांग फ्लू पर अलर्ट, स्वास्थ्य विभाग ने जारी किए निर्देश। देश में इन्फ्लुएंजा के, जी हाँ, इन्फ्लुएंजा ए के उपस्वरूप H three N two Hong Kong flu के बढ़ते मामलों को लेकर राज्य सरकार गंभीर है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने एडवाइजरी जारी करते हुए राज्य के सभी उपायुक्तों को अलर्ट किया है। इसके लिए उन्होंने मेडिकल कॉलेजों समेत झारखंड के सभी अस्पतालों, ओपीडी व इंडोर में इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारी और गंभीर तीव्र श्वसन बीमारी के रोगियों की स्क्रीनिंग सुनिश्चित कराने के निर्देश दिए हैं। झारखंड में रद्द हुआ 20 पीडीएस डीलरों का लाइसेंस। मुख्यमंत्री hemant soren के निर्देश पर झारखंड की राशन की दुकानों के औचक निरीक्षण के दौरान अनियमितताओं के आधार पर जहां 17 दुकानें रद्द कर दी गई हैं, वहीं 20 डीलरों के लाइसेंस निलंबित कर दिए गए हैं। सरकारी विज्ञप्ति के अनुसार राशन की 202 दुकानों के संचालकों को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। खबरों को माने तो जिला स्तर पर नियुक्त पदाधिकारियों द्वारा किए गए औचक निरीक्षण के आधार पर झारखंड के कई जिलों के पीडीएस डीलरों के लाइसेंस को रद्द किया गया है। आज से शुरू होंगी जैक दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं। झारखंड बोर्ड दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं 14 मार्च यानी आज से शुरू हो रही है।
जैक बोर्ड परीक्षा 2023 में सात लाख से अधिक परीक्षार्थी शामिल होंगे। जैक ने बोर्ड परीक्षाओं के लिए डेट शीट पहले ही जारी कर दी थी। परीक्षा के लिए झारखंड भर से 1950 केंद्र बनाए गए हैं। दसवीं की परीक्षाएँ 14 मार्च से शुरू होकर 3 अप्रैल 2023 तक और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएँ 14 मार्च से 5 अप्रैल 2023 तक चलेंगी। दसवीं का एग्जाम 1225 और बारहवीं की परीक्षाएँ 725 केंद्रों पर आयोजित होंगी। एग्जाम सेंटर पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। दसवीं में चार लाख और बारहवीं में तीन लाख से अधिक परीक्षार्थी झारखंड में परीक्षा देंगे। झारखंड बोर्ड दसवीं की परीक्षाएँ चार लाख चौंतीस हज़ार और बारहवीं में तीन लाख चौंतीस हज़ार के करीब छात्र छात्राएँ परीक्षा में शामिल होंगे। मैट्रिक की परीक्षा ओएमआर शीट पर सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट से ग्यारह बजकर बीस मिनट तक होगी। उसके बाद लिखित परीक्षा ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट से दोपहर एक बजकर पाँच मिनट तक उत्तर पुस्तिका पर होगी। इस तरह बारहवीं परीक्षा भी ली जाएंगी। नाटू नाटू को ऑस्कर मिलने पर सीएम hemant soren ने दी बधाई। ऑस्कर अवार्ड्स की घोषणा की गई है। द एलिफेंट विस्पर्स को बेस्ट शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री कैटेगरी में ऑस्कर मिला, तो वहीं एस एस राजामौली की फिल्म आर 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 के गाने नाटू नाटू को सर्वश्रेष्ठ ओरिजिनल गाना चुना गया। झारखंड के सीएम श्री hemant soren ने दोनों ही कैटेगरी में अवार्ड जीतने वाली टीम को बधाई दी है। उन्होंने ट्वीट कर अपनी प्रतिक्रिया दी है। मुख्यमंत्री hemant soren ने ट्वीट कर लिखा है कि द एलिफेंट व्हिस्पर्स की पूरी टीम को सर्वश्रेष्ठ शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री का ऑस्कर जीतने के लिए बधाई। फिल्म आर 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 की पूरी टीम को बधाई कि उन्होंने नाटू नाटू गाने के लिए सर्वश्रेष्ठ ओरिजिनल गाने का अवार्ड जीता। मुख्यमंत्री ने लिखा कि इस कामयाबी से पूरा देश गौरवान्वित है। किस्तों में पेंशन भुगतान को लेकर सुप्रीम कोर्ट सख्त। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को कहा कि रक्षा मंत्रालय चार किस्तों में वन रैंक वन पेंशन का बकाया भुगतान करने संबंधी परिपत्र जारी कर कानून अपने हाथ में नहीं ले सकता है। कोर्ट ने रक्षा मंत्रालय से 20 जनवरी के उस परिपत्र को तुरंत वापस लेने को कहा, जिसमें कहा गया है कि ओआरओपी का बकाया चार किस्तों में भुगतान किया जाएगा। केंद्र ने शीर्ष न्यायालय से कहा कि उसने ओआरओपी के तहत पूर्व सैनिकों की बकाया राशि की एक किस्त का भुगतान कर दिया है, लेकिन पूरा भुगतान करने के लिए उन्हें कुछ और समय चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र से कहा कि पहले ओआरओपी बकाया के भुगतान को लेकर 20 जनवरी को जारी किया गया परिपत्र वापस लें, फिर हम आपके और समय देने के आवेदन पर विचार करेंगे। पीठ ने अटॉर्नी जनरल को भुगतान की जाने वाली राशि, अपनाए जाने वाले तौर तरीकों और बकाया भुगतान के लिए प्राथमिकता आदि का विवरण देते हुए एक नोट तैयार करने को कहा। पीठ जी हाँ, पीठ ने कहा कि हम चाहते हैं कि किसी प्रकार का वर्गीकरण होना चाहिए और पहले वृद्ध लोगों को बकाया का भुगतान किया जाना चाहिए।
देश के इन राज्यों में बिगड़ने वाला है मौसम, आईएमडी ने अगले पाँच दिनों के लिए जारी की चेतावनी। देश के कई राज्यों में मार्च के महीने में ही भीषण गर्मी पड़ने लगी है और तापमान लगातार औसत से अधिक चल बना हुआ है। कई राज्यों में तो तापमान 35 डिग्री सेल्सियस से ऊपर चला गया है। हालाँकि इस दौरान कुछ राज्यों में बारिश और तेज हवाओं के कारण से राहत भी मिली है और इसको लेकर भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी ने चेतावनी भी जारी की है। मौसम विभाग ने अगले पाँच दिनों तक कई राज्यों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने यानी आईएमडी ने वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव होने की संभावना जताई है, जिसके कारण से 14 मार्च तक पश्चिमी हिमालयी इलाकों में बारिश के साथ तेज हवाएँ चल सकती हैं। इसके अलावा आईएमडी ने दक्षिण, मध्य और पूर्वी भारत से, जी हाँ पूर्वी भारत में 15 से 17 मार्च तक बारिश होने की संभावना जताई है। मौसम विभाग पश्चिमी हिमालयी क्षेत्रों के अलावा पंजाब और राजस्थान में 13 मार्च को हल्की बारिश के साथ आंधी तूफान की चेतावनी जारी की है। इसके अलावा गुजरात में 14 मार्च, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के कुछ इलाकों में 16 मार्च तक बारिश हो सकती है। आईएमडी ने तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, पूर्वी गुजरात, ओडिशा, पश्चिम बंगाल और झारखंड में 17 मार्च तक बारिश की संभावना जताई गई है। पीपीएफ स्कीम को लेकर केंद्र सरकार ने दी बड़ी खुशखबरी। केंद्र सरकार की ओर से कई सरकारी योजनाओं का लाभ आम जनता को मिल रहा है, लेकिन अगर आपने भी अपना पीपीएफ अकाउंट ओपन कर रखा है तो ये आपके लिए खुशखबरी है। अब मैच्योरिटी के बाद में पब्लिक प्रोविडेंट फंड में आपको बड़ा फायदा मिलने वाला है। इसके बारे में सरकार ने जानकारी दी है। तो अब जी हाँ, आप भी अपना अकाउंट ओपन कराने से पहले इस बारे में ज़रूर जान लें। पीपीएफ की तरह एक टैक्स सेविंग और बेहतर रिटर्न पाने वाली स्कीम है। इस योजना के जरिए आपको मैच्योरिटी पर लाखों का फ़ायदा मिल जाता है। पीपीएफ योजना उन्नीस सौ अड़सठ में वित्त मंत्रालय के राष्ट्रीय बचत संस्थान के जरिए शुरू की गई थी। इस समय पर इस योजना में सात दशमलव एक शून्य फीसदी की दर से ब्याज का लाभ मिल रहा है। पीपीएफ की जी हाँ, एक तरह की टैक्स सेविंग और बेहतर रिटर्न पाने वाली योजना है। इस योजना से जरिए आपको मैच्योरिटी पर लाखों का फ़ायदा मिल जाता है। बता दें कि पीपीएफ पर ब्याज दरें 10 साल के सरकारी बॉन्ड यील्ड से जुड़ी हैं। पीपीएफ पर ब्याज दर पिछले तीन महीनों में औसत, जी हाँ, औसत बॉन्ड यील्ड के आधार पर तिमाही की शुरुआत में तय की जाती है।
अग्निवीर भर्ती के लिए बढ़ी आवेदन की लास्ट डेट। भारतीय सेना ने अग्निवीर भर्ती के लिए आवेदन की लास्ट डेट को आगे बढ़ा दिया है। अब अभ्यर्थी 20 मार्च 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। पहले आवेदन करने की अंतिम तारीख 15 मार्च 2023 थी, जिसे पाँच दिनों के लिए आगे बढ़ा दिया गया है। इस संबंध में इंडियन आर्मी ने अपनी आधिकारिक website join Indian army dot N I C dot I N पर नोटिस भी जारी किया है। बता दें कि भारतीय सेना में अग्निवीर भर्ती के तहत स्टोर कीपर, क्लर्क और टेक्निकल सहित कई पदों पर भर्तियां की जाएंगी। इन पदों के लिए आवेदन की प्रक्रिया 16 फरवरी 2023 से शुरू हुई है। विभिन्न पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता का निर्धारण अलग अलग किया गया है। कुछ पदों के लिए आठवीं पास तो कुछ के लिए दसवीं और बारहवीं पास अधिकतम शैक्षणिक योग्यता निर्धारित की गई है। देश में सामने आए कोरोना के 524 नए मामले। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा रविवार को जारी आंकड़ों के अनुसार 24 घंटे में भारत में कोरोना के 524 नए मामले सामने आए हैं। यह संख्या 113 दिनों के बाद इस स्तर पर पहुंची है। इससे पहले नवंबर 2022 में एक दिन में 500 से अधिक मामले दर्ज हुए थे। बुलेटिन में यह भी कहा गया है कि देश में सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर 3618 हो गई है। ताज़ा आंकड़ों के अनुसार भारत में कोरोना महामारी से मरने वालों की संख्या बढ़कर पाँच लाख तीस हज़ार सात सौ इक्यासी हो गई है। रविवार को केरल में एक मरीज ने दम तोड़ दिया। वहीं कोरोना के कुल मामलों का आंकड़ा चार करोड़ छियालीस लाख नब्बे हज़ार चार सौ बानबे हो गया है। बता दें कि भारत में कोरोना की शुरुआत केरल से हुई थी। चीन से लौटे छात्र में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई थी। इस बीच केंद्र सरकार ने शनिवार को कुछ राज्यों में कोविड 19 पॉजिटिविटी दर में वृद्धि पर चिंता व्यक्त की थी और कहा था कि इस पर तुरंत ध्यान देने की जरूरत है। राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को लिखे पत्र में केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने कहा कि इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारी या गंभीर तीव्र श्वसन संक्रमण के मामलों में वृद्धि के बाद जरूरी दिशा निर्देशों का पालन करने की आवश्यकता है।